नमस्कार दोस्तों, आज के इस video lecture में बात करेंगे Half Adder और Half Subtractor के बारे में कि आप एक Half Adder और Half Subtractor कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Half Adder से। A combinational circuit that performs the addition of two bits is called a half adder. तो Half Adder भी एक कॉम्बिनेशनल सर्किट होता है जो कि परफॉर्म करता है एडिशन ऑफ टू बिट्स, दो बिट का वो सम कर सकता है। A combinational circuit that performs the addition of three bits, two significant bits and a carry bit is called a full adder. और जो कॉम्बिनेशनल सर्किट तीन बिट का सम करता है जिसमें दो सिग्निफिकेंट बिट होंगी और एक कैरी बिट होगी, उसे हम full adder कहते हैं, जैसे हम आगे देखेंगे। तो किसी भी full adder को हम डिजाइन कर सकते हैं with the help of two half adders. दो Half Adder को लगा के हम एक full adder बना सकते हैं। तो full adder तीन बिट को ऐड करेगा और Half Adder दो बिट को ऐड करेगा। ठीक है। A half adder consist of two inputs X and Y. तो Half Adder में दो इनपुट होते हैं एक्स और वाई एंड टू आउटपुट्स, सम जिसे हम एस से रिप्रेजेंट करते हैं एंड कैरी जिसे हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो बेसिकली आप ये समझ लीजिए कि आपको यहाँ पे Half Adder बनाना है, जैसा कि आपने डिजाइन प्रोसीजर में देखा देखा था कि आप एक कॉम्बिनेशनल सर्किट कैसे डिजाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि आपको प्रॉब्लम कुछ इस तरीके से दी हुई है कि आपको एक ऐसा सर्किट बनाना है जो दो बिट का सम कर सके। ठीक है ना, तो ऑब्वियसली उसमें इनपुट कितने होंगे, दो होंगे, क्यों दो बिट का हमें एडिशन करना है तो दो इनपुट हो गए। ठीक है, और जब दो बिट को आप जोड़ते हैं तो आउटपुट भी अपने को दो मिलते हैं, एक तो सम आता है और एक कैरी। ठीक है, इस वजह से दो आउटपुट हो गए। तो आप इस पर्टिकुलर सर्किट को डिजाइन करने के लिए जो हम Half Adder डिजाइन करने जा रहे हैं तो ट्रुथ टेबल बना सकते हैं। तो ट्रुथ टेबल में एक्स, वाई और सी एंड एस। ठीक है, तो इनपुट एक्स एंड वाई है, तो इसके लिए कितने पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, zero zero, zero one, one zero, one one, ये चार पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। तो इसके करस्पॉन्डिंग आउटपुट क्या होगा, जीरो जीरो का आप ऐड करेंगे तो सम क्या आएगा, जीरो, और कैरी भी जीरो। जीरो वन को ऐड किया तो सम वन और कैरी जीरो, वन जीरो को ऐड किया तो सम वन कैरी जीरो, और जब वन वन को ऐड किया तो सम जीरो होगा और कैरी वन होगी। ठीक है ना, ऑब्वियसली वन वन को ऐड करते हैं टू करते हैं, वन जीरो क्या होता है टू। ठीक है, तो the simplified Boolean function for the two output can be written from the truth table. तो ट्रुथ टेबल से आप सिंप्लीफाइड बुलियन फंक्शन लिख सकते हैं। तो एस के लिए आप लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, एस इज इक्वल टू, देखिए एक तो यहां पर वन आ रहा है तो इसके करस्पॉन्डिंग इनपुट्स क्या है, एक्स बार वाई प्लस एक ये वन आ रहा है, इसके करस्पॉन्डिंग क्या इनपुट है, एक्स वाई बार, जिसे मैं लिख सकता हूं एक्स एक्सोर वाई। ठीक है, सी के लिए क्या हो जाएगा? C is equal to एक ही वन है और जो उसके करस्पॉन्डिंग इनपुट क्या है? एक्स वाई ठीक है ना? तो एस के लिए आ गए एक्स एक्स और वाई और सी के लिए एक्स वाई तो ये बुलियन एक्सप्रेशन हो गए। तो आप इससे सर्किट बना सकते हैं, जो लॉजिक डायग्राम बनाते थे। तो लॉजिक डायग्राम बनाएँगे तो उसमें दो इनपुट होंगे एक्स और वाई और दो आउटपुट होने चाहिए एस और सी तो जब इसका एक्स वाई का एक्सोर आप करेंगे तो क्या आएगा? सम आ जाएगा आपका। और जब इनका मल्टीप्लाई आप करोगे एक्स और वाई का, इससे क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। क्लियर है? तो ये आपका लॉजिक डायग्राम हो गया किसके लिए? Logic diagram for half adder clear है? बना सकते हैं? तो इस सर्किट हमने डिज़ाइन कर दिया। तो ये Half Adder का हो गया। I think आपको ये समझ में आया होगा। अब देखिए सिमिलर वे में हम Half Subtractor भी डिज़ाइन कर सकते हैं। तो Half Subtractor क्या होगा? Half Subtractor भी एक कॉम्बिनेशन सर्किट होता है that perform subtraction of two bits ये दो बिट को घटाएगा। इसे हम Half Subtractor कहेंगे। It has two inputs X minuend and Y subtrahend ठीक है, दो इसमें इनपुट होंगे। एक वो इनपुट होगा जिसमें से अपने को घटाना है और एक होगा जिसे घटाना है। ठीक है एंड टू आउटपुट्स डी एक को हम डी कहेंगे जो डिफरेंस होता है और एक होगा बोरो ठीक है ना? तो Subtractor की बात करते हैं तो वहाँ पे बोरो होता है और एडिशन की बात करते हैं तो वहाँ कैरी होता है। तो वही है। तो इसका हम सिंबल बना सकते हैं लॉजिक सिंबल ठीक है ना? तो यहाँ पर भी आप देखिए, हमने लॉजिक सिंबल नहीं बनाया। अगर इसका सिंबल बनाने की बात आती है सिंबल भी आप बना सकते हैं। सिंपल उसे इस तरीके से बनाते हैं सिंबल Half Adder है तो एच ए लिख दिया। दो इनपुट हो गए एक्स और वाई और दो आउटपुट हो गए सम एंड कैरी ठीक है ना? तो ये इसका सिंबल हो जाएगा। इस तरीके से हम इसे बना सकते हैं। ठीक है? तो यहाँ पर भी हमने लॉजिक सिंबल बना के दिखा दिया Half Subtractor के लिए। एक्स वाई इनपुट हो गए आउटपुट हो गया D and B D is the difference B is the borrow ये इसका लॉजिक सिंबल हो गया। ठीक है? ट्रुथ टेबल आप इसके लिए बना सकते हैं। इनपुट यहाँ पर दो है एक्स वाई तो उसके लिए पॉसिबल कॉम्बिनेशन चार हो जाएँगे। Zero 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 one one zero one one ठीक है? तो देखिए आउटपुट कैसे आएगा इसके लिए। ज़ीरो में से आपने ज़ीरो घटाया। Zero minus zero difference zero और बोरो ज़ीरो। फिर आपने ज़ीरो माइनस वन किया तो ज़ीरो माइनस वन तो नहीं जा सकता, ठीक है ना? तो यहाँ बोरो लेना होगा तो बोरो वन आ गया, ठीक है? और जब यहाँ बोरो ले लेंगे तो वन ज़ीरो हो जाएगा, वन ज़ीरो का मतलब टू तो टू माइनस वन किया तो क्या बचेगा? वन तो यहाँ आ गया वन वन, ठीक है? वन माइनस ज़ीरो तो डिफरेंस क्या आएगा? वन और borrow zero, one minus one किया तो डिफरेंस ज़ीरो, बोरो ज़ीरो। तो I think truth table आप बना सकते हैं।
तो यहाँ पर हम बी और डी के लिए एक्सप्रेशन लिख सकते हैं, जो बोरो है और डिफरेंस है उसके लिए एक्सप्रेशन हम निकाल सकते हैं। तो देखिए डी के लिए क्या हो जाएगा, D is equal to one है, इस वन के कस, ये किसके करस्पॉन्डिंग है जो इनपुट है इसके, ये एक्स बार वाई प्लस, यहाँ देखिए ये किसके करस्पॉन्डिंग है, इसके एक्स वाई बार। तो इसमें क्या लिख सकता हूँ, एक्स एक्स और वाई, ठीक है। बी के लिए अगर आप लिखेंगे बी इज इक्वल टू क्या है, तो यहाँ देखिए एक्स बार और वाई, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप एडर से अगर कंपेरिजन करें तो देखिए सम के लिए जो एक्सप्रेशन आता है एक्स एक्स और वाई, तो डिफरेंस के लिए वो सेम आया है, लेकिन अगर कैरी के लिए यहाँ देखा था एक्स वाई आ रहा है और यहाँ बोरो के लिए एक्स बार वाई आ रहा है, ठीक है ना। तो इसका हम लॉजिक डायग्राम भी बना सकते हैं। देखिए कैसे बनाएँगे। इनपुट हमारे पास एक्स और वाई है, तो इन दोनों को लेके एक्स और किया तो इससे हमें क्या मिल जाएगा, डिफरेंस डी, और एक्स बार चाहिए अपने को, तो यहाँ पर हमें नोट लगाना होगा एक्स से और वाई ऐसे आ गया, और यहाँ पर आपने लगा दिया एंड गेट, ये हो गया बोरो, ठीक है। तो Half Adder और Half Subtractor, देखिए ये Half Adder है और ये Half Subtractor है, क्या डिफरेंस है दोनों में, सिर्फ ये not gate का, यहाँ पर not gate लगा दिया है, एक्स जो आ रहा था इस पर हमने not gate लगा दिया है, तो ये Half Subtractor हो गया। बना सकते हैं। तो I think आपको Half Adder और Half Subtractor समझ में आया होगा। आप आसानी से इसके लिए सर्किट बना सकते हैं। Thank you.